हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा snapmint लोन एप्लीकेशन यानी कि buy now pay later को आप किस तरीके से एक्टिवेट कर सकते हैं और इसके द्वारा आप घर बैठे किसी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को ईएमआई के बेसिस पे खरीद सकते हैं। जैसे आपने अभी देखा होगा मार्केट में बजाज फाइनेंस बहुत चल रहा है। तो बजाज फाइनेंस क्या है, एक्चुअली जब आप शोरूम में जाते हैं वहाँ पे आपको जो है डिस्ट्रीब्यूटर जो होते हैं वो बोलते हैं कि आप किसी प्रकार के सामान को परचेस कीजिए, आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको ईएमआई में पेमेंट करना है। जस्ट आप बजाज फाइनेंस का कॉपी को यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो snapmint एप्लीकेशन है जस्ट इसी तरीके से इसमें क्या है कि ये सारा चीज़ ऑनलाइन होगा, आपको घर से ही करना होगा। मान लीजिए आप सबसे पहले snapmint एप्लीकेशन को खोलना पड़ेगा, तो snapmint एप्लीकेशन को कहाँ से डाउनलोड करेंगे, तो उसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं कि किस तरीके से हम लोग इसका प्रोफाइल बना सकते हैं। तो जस्ट मैं प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ और सब चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ ताकि आपको किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। तो मेरा क्रेडिट स्कोर यहाँ पे आपको कंप्लीट दिख रहा होगा। अभी जो है 717 है कि जो, जो कि 14 अप्रैल को अपडेट हुआ था, अभी रिसेंट अपडेट नहीं है। मेरा प्रोफाइल के अंदर आपको यहाँ पे मैं आपको दिखा पाऊंगा तो सारा चीज़ आपको यहाँ पे दिखेगा। तो यहाँ पे आपको क्या-क्या चीज़ डाल करके लॉगिन करना है और अपना क्रेडिट प्रोफाइल बनाना है वो मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। तो आपको जो है अपना मोबाइल नंबर और पैन कार्ड डाल करके जो है अपना snapmint पे अकाउंट बनाना पड़ता है। जैसे आप अकाउंट बनाएंगे उसके बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे कि ये मोबाइल है आपको Realme C3, मान लीजिए आपको किसी प्रकार का अदर मोबाइल परचेस करना है या फिर कुछ परचेस करना है तो सर्च पे क्लिक करेंगे। तो मैं एग्जांपल दिखाता हूँ कि मैं इस मोबाइल को सेलेक्ट किया, ठीक है, और ये फर्स्ट टाइम मैं snapmint यूज कर रहा हूँ बनाने के बाद। अब मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, ये मोबाइल का डिटेल्स सब आ गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा जो मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये लिखा है unfortunately now you can purchase product up to बिरासी सौ पचास रुपया, यानी कि मैं फर्स्ट टाइम यूज कर रहा हूँ तो हमको जो क्रेडिट दिया गया है वो दिया बिरासी सौ पचास रुपया, यानी कि बिरासी सौ पचास तक का आप कोई भी सामान ले सकते हैं, इससे ऊपर का नहीं। और ये मोबाइल हो जा रहा है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया का, यानी कि मैं इसको परचेस नहीं कर पाऊँगा। तो इसका दूसरा रीज़न किस तरीके से आप अपने लिमिट को बढ़ा सकते हैं, तो आपको जो है फर्स्ट दो ईएमआई यदि आप टाइमली रिपेमेंट कर देते हैं तो मेरा जो लिमिट इंक्रीज हो जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह हज़ार तक। यानी कि यदि आप किसी भी प्रकार के सामान को लेते हैं इस एप्लीकेशन के द्वारा और टाइमली आप रिपेमेंट कर देते हैं तो आपका जो लिमिट मिलता है वो धीरे-धीरे इंक्रीज हो जाता है। तो फर्स्ट टाइम मुझे जो लिमिट मिला है वो मिला है बिरासी सौ पचास रुपया का। यदि आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है तो आपको और भी ज़्यादा लिमिट मिल सकता है।
अब इसकी हम लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात कर लेते हैं। तो इसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रखता है बजाज फाइनेंस में जीरो परसेंट इंटरेस्ट लेता है, जिसमें कि आपको इंश्योरेंस थमाता है। इसमें इंश्योरेंस की कहानी नहीं है, ये आपको डायरेक्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट रहता है, लेता है। तो तीन महीने के लिए यदि आप इसको लोन लेते हैं, यानी कि buy now pay later activate करते हैं, तो आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा। यदि आप तीन महीने से ज़्यादा का लोन ईएमआई बांध पकड़े हैं तो फिर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, जो कि आपके क्रेडिट प्रोफाइल के ऊपर देखा जाएगा। बारह परसेंट से छत्तीस परसेंट इंटरेस्ट पड़ता है, जो कि होता है पर एनम के हिसाब से, ना कि पर मंथ के हिसाब से। तो आज मैंने इस वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस किया snapmint लोन एप्लीकेशन से बाय now पे लेटर किस तरीके से एक्टिवेट करेंगे। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।